दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति और शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य और शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र पढ़ेंगे आज की इस क्लास में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये क्लास जिसमें हम पढ़ने वाले हैं शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी? शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति। इससे काफ़ी बार शिक्षक भर्ती परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया है कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है। तो दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति की बात करें तो शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है। अगर आपसे पूछा जाए कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है तो आपका आंसर होना चाहिए शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति जो है वो वैज्ञानिक है। इसका मतलब शिक्षा मनोविज्ञान जो है इसे विज्ञान माना जाता है, इसको विज्ञान माना जाता है, विज्ञान माना जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान को विज्ञान माना जाता है। लेकिन क्या विज्ञान की अन्य शाखाओं के समान इसको दर्जा दिया जा सकता है? जैसे अपने को पता है कि विज्ञान की शाखाएं हैं, जैसे एक भौतिक विज्ञान है, भौतिक विज्ञान है, जैसे एक रसायन विज्ञान है, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, या फिर जीव विज्ञान है, जीव विज्ञान, ये तमाम प्रकार के विज्ञान हैं। तो उसी तरह क्या मनोविज्ञान भी विज्ञान है? तो यहाँ पर उत्तर होगा दोस्तों नहीं। भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान की तरह विज्ञान मनोविज्ञान नहीं है। या फिर हम ये कह सकते हैं दो टाइप के प्रश्न यहाँ पर मिल रहे हैं कि पहला प्रश्न ये है कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है, तो आपका उत्तर होना चाहिए वैज्ञानिक। लेकिन अपने से दूसरा प्रश्न पूछा जाए क्या शिक्षा मनोविज्ञान को भी विज्ञान की अन्य शाखाओं के समान दर्जा दिया जा सकता है, तो उत्तर होगा नहीं दिया जा सकता। क्योंकि विज्ञान की इन शाखाओं के द्वारा जब प्रयोग किए जाते हैं तो प्रयोगों से सदैव एक से परिणाम प्राप्त होते हैं। अपने को पता है कि हाइड्रोजन के दो अणु हैं और ऑक्सीजन का अणु मिलकर एच टू ओ जल बनाते हैं, तो हमेशा सदैव यही परिणाम मिलेंगे। चाहे रसायन विज्ञान की समीकरण देखें, चाहे भौतिक विज्ञान के नियम देखें, चाहे जीव विज्ञान के कुछ सिद्धांत देखें, तो हमेशा एक से परिणाम प्राप्त होते हैं। लेकिन शिक्षा मनोविज्ञान के तहत सदैव एक से परिणाम नहीं मिलते, क्योंकि यहाँ पर बालक का शैक्षिक परिस्थितियों में उसके व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। और आपको पता है व्यवहार सदैव एक सा नहीं रहता है, व्यवहार बदलता रहता है। इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान विज्ञान तो है, वैज्ञानिक प्रकृति तो है, लेकिन इसको भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान की तरह विज्ञान नहीं मान सकते, क्योंकि इन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, इनसे सदैव एक से परिणाम प्राप्त होते हैं, जबकि शिक्षा मनोविज्ञान में बालक के शैक्षिक परिस्थितियों में उसके व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। इसलिए यहाँ पर व्यवहार दिन प्रतिदिन बदलता रहता है, व्यवहार एक सा नहीं रहता है। इसलिए यहाँ पर जो है शिक्षा मनोविज्ञान को अन्य विज्ञान की तरह दर्जा नहीं दिया जा सकता। तो बस सीधी सी बात आपको याद ये रखनी है कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है। जी, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है। क्या शिक्षा मनोविज्ञान को विज्ञान की अन्य शाखाओं के समान दर्जा दिया जा सकता है? जी नहीं, शिक्षा मनोविज्ञान को विज्ञान की अन्य शाखाओं के समान दर्जा नहीं दिया जा सकता। तो आपसे पूछा जाए क्यों नहीं दिया जा सकता? क्योंकि शिक्षा मनोविज्ञान में तो बालक का शैक्षिक परिस्थितियों में उसके व्यवहार का अध्ययन होता है और व्यवहार बदलता रहता है, जबकि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान में जो परिणाम प्राप्त होते हैं वो सदैव एक से रहते हैं, वो बदल बदलते नहीं हैं, वो सदैव एक से रहते हैं। इसलिए हम शिक्षा मनोविज्ञान को वैज्ञानिक प्रवृत्ति वाला विज्ञान तो मानेंगे, लेकिन इसे विज्ञान की अन्य शाखाओं जैसा दर्जा नहीं दिया जा सकता। ठीक है, तो ये तो हुई शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति की बात। उसके बाद हम बात करते हैं शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र की बात करते हैं, आगे चलते हैं अगली स्लाइड पर। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र, तो दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान के जो क्षेत्र है ना वो अभी निश्चित नहीं किए जा सकते, क्योंकि शिक्षा मनोविज्ञान जो है ना अभी अपनी शैशवावस्था में, इसलिए यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र। शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र, या फिर हम बोल सकते हैं scope of the educational psychology. English में हम क्या बोलते हैं इसको? Scope of the education educational psychology. ठीक है, scope of the educational psychology यानी कि शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र की बात करें तो अभी ये विषय जो है ना विकासशील विषय है, विकासशील, विकासशील विषय है। अभी जो है ये विकास कर रहा है, ये मनोविज्ञान जो है विकासशील विषय है। और अगर अपने से ये पूछा जाए कि मनोविज्ञान अपनी किस अवस्था में है, तो मनोविज्ञान अपनी शैशवा अवस्था में है।
आज भी ये जो है नया उभरा हुआ, नया उत्पन्न हुआ हुआ क्षेत्र है या विषय है, इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान अभी अपनी शैशवावस्था में है और ये विकासशील विषय है। अभी भी दिन प्रतिदिन नए प्रयोग हो रहे हैं, इस दिशा में बहुत काम हो रहा है। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में अनेक अनुसंधान किए जा रहे हैं, इसलिए हम इस विषय को विकसित विषय नहीं मानते। अभी तक हम इसको विकासशील विषय मान रहे हैं क्योंकि इसमें नित्य प्रतिदिन नए प्रयोग किए जा रहे हैं और ये अपना अभी विकास शैशवावस्था में है। फिर भी जो है इसके कुछ क्षेत्र हो सकते हैं, इसके कुछ क्षेत्रों तक इसको सीमित किया जा सकता है। जैसे इसके क्षेत्र के तहत आता है बालक, ठीक है, बालक भी शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंदर आता है। दूसरा है सीखने संबंधी अनुभव, सीखने संबंधी अनुभव, सीखने संबंधी अनुभव, ये भी शिक्षा मनोविज्ञान के तहत आते हैं। तीसरा जो है वो आता है सीखने की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ लर्निंग, सीखने की प्रक्रिया, सीखने की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ लर्निंग, ये भी इसके अंतर्गत आता है। और चौथा इसके अंदर आता है सीखने संबंधी परिस्थितियां और वातावरण, सीखने संबंधी, सीखने संबंधी परिस्थितियां एवं वातावरण, सीखने संबंधी परिस्थितियां और वातावरण भी इसके तहत आता है, इसके क्षेत्र के अंतर्गत आता है। और पांचवा विषय, पांचवा जो क्षेत्र है इसका वो है शिक्षक। तो शिक्षा मनोविज्ञान अभी अपनी विकासशील अवस्था में है, विकासशील विषय है, अपनी शैशवावस्था में है। इसके क्षेत्र के तहत बालक आता है, सीखने संबंधी अनुभव आते हैं, सीखने की प्रक्रिया आती है, सीखने संबंधी परिस्थितियां और वातावरण होते हैं और शिक्षक आता है। ये सभी शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आगे ये पढ़ते हैं कि शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की क्या उपयोगिता है, शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की क्या उपयोगिता होनी चाहिए। पीछे हमने पढ़ा क्या, पीछे हमने ये पढ़ा कि शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है। यहाँ पर हमने शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति जानी, उसके बाद हमने ये जाना कि शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र कैसे कौन कौन से हैं। बालक शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आता है, सीखने संबंधी अनुभव शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, सीखने की प्रक्रिया शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आती है, सीखने संबंधी परिस्थितियां और वातावरण शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, शिक्षक भी शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। लेकिन ये विषय अभी विकासशील विषय है, विकसित विषय नहीं है और अभी अपनी शेष अवस्था में चल रहा है। अभी कौन सी अवस्था में चल रहा है? अभी अपनी शेष अवस्था में चल रहा है। अब आगे हम पढ़ते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान की शिक्षक के लिए क्या उपयोगिता है। चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हम कि शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता। शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की, शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता। शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता क्या है? तो शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता क्या है, इसके अंतर्गत हम कुछ बिंदुओं का अध्ययन करते हैं। जैसे पहला है शिक्षक को स्वयं में जानने में सहायक। पहला बिंदु क्या है? शिक्षक को स्वयं को स्वयं को जानने में सहायक, जानने में सहायक। शिक्षक को स्वयं को जानने में सहायक। शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक को स्वयं को जानने में मदद करता है। तो ये भी सेकंड ग्रेड में एक बार पूछा गया है, शिक्षा मनोविज्ञान की जो है शिक्षक के लिए क्या उपयोगिता, उसके तहत ये चीज़ पूछी गई है। इस तरह के ऑप्शन आते हैं कि कौन सा कथन सत्य है। तो आपको याद रखना है कि शिक्षक को स्वयं को जानने में सहायक होता है कौन? शिक्षा मनोविज्ञान। और इस संबंध में एक मनोवैज्ञानिक का कथन भी आपको याद रखना है। मनोवैज्ञानिक कौन है? स्किनर। स्किनर का एक कथन आपको याद रखना चाहिए। स्किनर कहते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान, स्किनर क्या बोलते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है, आधारशिला है। ये कथन किसका है? ये कथन जो है स्किनर का है। शिक्षक को स्वयं को जानने में सहायक। और दूसरा कथन क्या होगा? दूसरा जो है इसका उपयोगिता क्या होगी? दूसरा है विद्यार्थी को जानने में सहायक। दूसरा है विद्यार्थी को जानने में सहायक। विद्यार्थी को जानने में सहायक बनाता है शिक्षक को कौन? शिक्षा मनोविज्ञान। और तीसरा पॉइंट क्या है दोस्तों? तीसरा है सीखने की उचित परिस्थितियों एवं वातावरण को आयोजन करना। सीखने की उचित परिस्थितियां, सीखने की उचित परिस्थितियां, परिस्थितियां एवं वातावरण, सीखने की उचित परिस्थितियां और वातावरण को बनाने में शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक की सहायता करता है। और चौथा पॉइंट क्या है? उचित अनुशासन स्थापित करने में, उचित अनुशासन, उचित अनुशासन स्थापित करने में सहायक, स्थापित करने में सहायक। उचित अनुशासन स्थापित करने में शिक्षक की मदद करता है कौन? शिक्षक, शिक्षा मनोविज्ञान मदद करता है। और तीसरा है बालकों की मूल प्रवृत्तियों को जानने में सहायक। बालकों की मूल प्रवृत्तियों, पांचवा है बालकों की मूल प्रवृत्तियों को जानने में सहायक। बालकों की मूल प्रवृत्तियों को जानने में सहायक। बालकों की मूल प्रवृत्तियों को जानने में सहायक होता है शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान। तो शिक्षा मनोविज्ञान का शिक्षक के लिए क्या उपयोगिता है? शिक्षक को स्वयं को जानने में मदद करता है शिक्षा मनोविज्ञान, विद्यार्थियों को जानने में कर, मदद करता है शिक्षक की शिक्षा मनोविज्ञान, सीखने की उचित परिस्थितियां और वातावरण बनाने में सहायक होता है शिक्षा मनोविज्ञान, और उचित अनुशासन स्थापित करने में सहायक होता है शिक्षा मनोविज्ञान, और बालक की मूल प्रवृत्तियों को जानने में सहायक होता है शिक्षा मनोविज्ञान। इस तरह से शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक की सहायता करता है, शिक्षक के लिए उपयोगी है। स्किनर का ये कथन भी याद रखना है कि शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी की आधारशिला है। एक दो बार शिक्षक भर्ती परीक्षा में इससे संबंधित प्रश्न भी पूछा गया है। तो दोस्तों आज की इस क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ा है? आज की इस क्लास में हमने शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति पढ़ी है। आज की इस क्लास में हमने शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र पढ़े हैं, और आज की इस क्लास में हमने शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की उपयोगिता पढ़ी है। तो तीन ये छोटी-छोटी बातें हमने आज देखी हैं। ये क्लासेस शॉर्ट हैं, शॉर्ट रहेंगी ताकि आपको कम समय में अच्छी चीज़ें समझने को मिले। आप अपने रजिस्टर में इससे रिलेटेड नोट्स बनाते रहें और इसको समझते रहें। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। नमस्कार।